दोस्तों, इस video में आप जानेंगे कैसे आप digilocker पर अपना एक नया अकाउंट बना सकते हैं और कैसे आपको digilocker app का यूज करना है। दोस्तों, digilocker पर ना हर एक भारतीय का अकाउंट होना बहुत जरूरी है, because ये बहुत ही काम की application है और गाइज ये ना गवर्नमेंट की app है। अब आपने देखा होगा अक्सर कि जब भी हम कहीं ट्रैवल करते हैं या फिर गाड़ी चलाते हैं और कभी हमें ट्रैफिक पुलिस रोक लेती है, अगर उनको हमारा ड्राइविंग लाइसेंस चेक करना है तो गाइज वो हमसे डीएल मांगते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस मांगते हैं। लेकिन अगर आपका ड्राइविंग लाइसेंस कभी घर छूट जाए तो आप ना digilocker का अपना ड्राइविंग लाइसेंस को दिखाकर अपना चालान से बच सकते हैं। इसके अलावा अगर आपसे कोई आधार कार्ड मांगता है, पैन कार्ड मांगता है, तो भी आप सारे डॉक्यूमेंट को ना डिजिटल फॉर्म में अपने जो है digilocker में रख सकते हैं। आपको फिजिकल जो है डॉक्यूमेंट को कैरी करने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, जरूरत नहीं है। तो कैसे ये सारा काम करता है इस video में आप जानेंगे। अपने मोबाइल फोन पर digilocker app को डाउनलोड कर लेंगे। इसके लिए आपको जाना है गूगल प्ले स्टोर में, और अगर आप आईफोन यूज कर रहे हैं तो आपको जाना है ऐप स्टोर में और यहाँ पर आपको सर्च करना है गाइस digilocker. जैसे आप यहाँ पर सर्च कर लेते हैं ना, यहाँ पर आपको इस तरीके से नजर आएगा और यहाँ पर आप देख लेना इसका यहाँ पर जो है ये लोगो है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको कर लेते हैं इंस्टॉल। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो गाइज यहाँ पर आप देखिएगा बहुत ही अच्छी रेटिंग्स है इसकी और यहाँ पर पाँच करोड़ से भी ज़्यादा लोग इसको अब तक डाउनलोड कर चुके हैं, जो कि बहुत ही कमाल की app है। तो चलिए हमारा डाउनलोड हो चुका है। अब हमें सिंपली यहाँ पर जो है इसको ओपन करना होगा। इस तरीके से digilocker application का इंटरफेस खुलकर आएगा। अब आपको अपनी लैंग्वेज को सेलेक्ट करना है, भाषा को सेलेक्ट करना है। जो भी भाषा आप रखना चाहते हैं आप सेलेक्ट करेंगे। जैसे अभी हमें इंग्लिश ही रखना है। उसके बाद हमें करना है कंटिन्यू। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ jankari यहाँ पर बताई जाएगी, आप चाहे तो उसको देख लेना, वरना मैं यहाँ पर आपको सारी चीज़ें बता ही दूंगा। तो यहाँ पर हम करेंगे let's go. Click करने के बाद यहाँ पर आपको इस तरीके से इंटरफेस नजर आएगा और यहाँ पर आपको दोबारा क्लिक करना है गेट स्टार्टेड और यहाँ पर आपको अकाउंट बनाना है सबसे पहले। और अगर आपका अकाउंट बना हुआ है तो आप डायरेक्टली यहाँ पर जो है साइन इन करेंगे, लॉगिन करेंगे। तो अभी हमें अपना नया अकाउंट बनाना है तो क्रिएट अकाउंट करेंगे और यहाँ पर हमें सिंपली अपना यहाँ पर फुल नेम को एंटर कर लेना है और यहाँ पर आपको जो है अपना डेट ऑफ बर्थ में डेट, मंथ और ईयर को सेलेक्ट करना है। आप मेल है फीमेल है, आप यहाँ पर जो है सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद जो भी आपका मोबाइल नंबर है आप यहाँ पर एंटर करेंगे, अपना ईमेल आईडी एंटर करेंगे और यहाँ पर आपको छः नंबर का एक सिक्योरिटी पिन बनाना होगा। और गाइज ये सिक्योरिटी पिन तब काम आएगा जब आपको कभी भी इस application की ज़रूरत पड़ेगी, आपको इसको लॉगिन करना है तो आपको छः नंबर का पिन यहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। और याद रखिएगा यहाँ पर जो स्टार बने हुए हैं ना, वही आपको यहाँ पर जो कंपलसरी है उस बॉक्स में फिलअप करना, अदरवाइज आप यहाँ पर जीमेल आईडी ना भी डालें तो भी चल जाएगा। हमने यहाँ पर सारे डिटेल्स को फिलअप कर लिया है, अब हम कर लेते हैं सबमिट। अब आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वन टाइम पासवर्ड, और उस ओटीपी को आपको इस बॉक्स के अंदर फिलअप करना है। और यार गाइस आप एक चीज भूल जाते हो वीडियो को लाइक करना, तो यार फटाफट से एक लाइक जरूर कर दो। हमने ओटीपी यहाँ पर एंटर कर लिया है। अगर आप ओटीपी देखना चाहते हैं तो आप यहाँ से अपना ओटीपी भी देख सकते हैं। उसके बाद आप सबमिट करेंगे। कभी कभी ओटीपी रिसीव नहीं होता है तो आप यहाँ पर रिसेंट ओटीपी के ऊपर क्लिक करेंगे, दोबारा से ओटीपी आएगा, फिलअप करके सबमिट कर देंगे। अब गाइस यहाँ पर बताया जा रहा है कि आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर को एंटर करना है। अगर आप आधार नंबर यहाँ पर वेरीफाई करवा लेते हैं तो आपके जितने भी सारे यहाँ पर फीचर है ना गाइस, वो आपको सारे जो है यूज़ आप कर पाएंगे एकदम फ्री में, ठीक है। तो यहाँ पर एकदम फ्री application है, कोई भी इसका चार्जेस नहीं लगता है बेसिकली। तो यहाँ पर हम अपना आधार नंबर को एंटर करेंगे और उसके बाद करेंगे नेक्स्ट। अब गाइस जो भी आपके आधार कार्ड के साथ में मोबाइल नंबर लिंक है उसके आपको लास्ट के 4 डिजिट यहाँ पर नजर आएंगे। अब यहाँ पर बताया जा रहा है कि उस नंबर पर आपका ओटीपी भेज दिया गया है जो आपके आधार कार्ड के साथ में लिंक है, उस ओटीपी को आप यहाँ पर फिलअप करेंगे और उसके बाद यहाँ पर करेंगे सबमिट। हमने आधार का ओटीपी यहाँ पर एंटर कर लिया है। अब हम करेंगे यहाँ पर सबमिट। सबमिट करते गाइज यहाँ पर ना आपका डायरेक्टली जो है लॉगिन हो जाएगा। अभी यहाँ पर दिखा रहा है गाइज कि अकाउंट ऑलरेडी एग्जिस्ट, यानी कि हमारा जो है digilocker पे पहले से अकाउंट बना हुआ है। तो अभी हमें डायरेक्टली जो है साइन इन करना होगा। अगर आपका अकाउंट नहीं बना होगा तो आपका डायरेक्टली यहाँ पर जो है लॉगिन हो जाएगा, यानी कि साइन इन हो जाएगा, आपको करने की जरूरत नहीं है। अब आपने जिस भी नंबर से अकाउंट बनाया था ना उसी नंबर से आप यहाँ पर जो है लॉगिन कर लेंगे। और यहाँ पर आप चाहे तो अपना आधार कार्ड से भी आप जो है आधार नंबर से भी लॉगिन कर पाएंगे। अपना आधार नंबर डालेंगे, अपना पिन एंटर करेंगे और यहाँ पर जो है साइन इन करेंगे। अब गाइज आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, वन टाइम पासवर्ड, उस ओटीपी को आप यहाँ पर फिलअप करेंगे और उसके बाद करेंगे सबमिट। अब गाइज आपका अकाउंट यहाँ पर लॉगिन हो जाएगा। अब आपसे कुछ परमिशन मांगेगा तो आप इसको अलाउ करेंगे। अब गाइज यहाँ पर जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स है, जैसे आधार कार्ड है, पैन कार्ड है, वोटर आईडी कार्ड है, ड्राइविंग लाइसेंस है, स्कूल के सर्टिफिकेट्स हैं, वो आपको सारे यहाँ पर नजर आ जाएंगे। और बेसिकली गाइज ये काम ऐसे करता है कि जो भी आपका आधार डिटेल्स है ना उसी के थ्रू आपके डॉक्यूमेंट यहाँ पर वेरीफाई किए जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जहां जहां आपने अपने आधार का कार्ड का यूज किया था वो डॉक्यूमेंट आपके यहाँ पर जो है सारे फैच हो जाएंगे। अगर नहीं होते हैं तो आप यहाँ पर नीचे देखेंगे, यहाँ पर डिटेल्स दी गई है, जैसे कि पैन कार्ड है तो आप यहाँ पर जो है एक्सप्लोर मोर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ना जितने भी यहाँ पर सरकारी सेवाएं हैं, सरकारी डॉक्यूमेंट है, आपको सारे नजर आएंगे। तो जैसे मान के चलो कि हमें अभी ना अपना पैन कार्ड को यहाँ पर लिंक करना है तो आपको यहाँ पर सर्च करना ऊपर, जैसे हम कर लेते हैं यहाँ पर जो है पेन, और पेन हमने सर्च किया और यहाँ पर आ रहा है पेन वेरिफिकेशन। तो चलिए हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ और आपका जेंडर जो है ऑटोमेटिकली यहाँ पर ले लेगा। बस आपको यहाँ पर अपना पेन नंबर को एंटर करना है और आपका जो भी पैन कार्ड पर नाम है उसको आप एंटर करेंगे और इस बॉक्स को टिक करेंगे और यहाँ पर जो है गेट डॉक्यूमेंट के ऊपर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर गाइस आपको थोड़ा सा वेट करना है, अभी आपका डिटेल्स यहाँ पर फैच किया जा रहा है। आप अगर चाहें तो यहाँ पर जो है इसको रिफ्रेश भी कर सकते हैं, रिट्राई कर सकते हैं। अभी गाइस देखिएगा यहाँ पर हमारा जो है पेन वेरिफिकेशन सक्सेसफुली हो चुका है और हमारा जो है जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे हमारा यहाँ पर जो है पैन कार्ड का सारा का सारा डिटेल्स हमारे यहाँ पर आ चुका है। इसी तरीके से अगर आपके डॉक्यूमेंट यहाँ पर आपको नजर नहीं आते हैं तो आप वन बाय वन यहाँ पर ऐड कर सकते हैं और आप कहीं भी अपना डॉक्यूमेंट दिखा सकते हैं। और गाइज ये बिल्कुल वैलिड डॉक्यूमेंट है, आपको फिजिकल डॉक्यूमेंट कैरी करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। तो इस तरीके से आपको digilocker app में अपना अकाउंट बनाना है और इसका यूज करना है।